Dosto Aaj Ki Is Video Me हम बात करेंगे बिहार सरकार द्वारा जो चलाई जाने वाली योजना होती है bihar udyami yojana। इस योजना के बारे में हम बहुत सारी डिटेल समझेंगे, क्योंकि इस योजना के लिए 2022-23 के लिए आवेदन प्रक्रिया 1 दिसंबर से शुरू होने जा रही है। इसमें इससे पहले आवेदन हुआ था तो काफ़ी सारे लोगों का आवेदन रद्द हुआ था। 80% ऐसे लोग थे जिनका आवेदन रद्द हुआ है, क्योंकि रीजन है उन्होंने गलत तरीके से आवेदन किया था और गलत तरीके से डॉक्यूमेंट का अपलोड किया था। इस कारण से ये जो वेरिफिकेशन जब होता है, वेरिफिकेशन बेस पे ही आपको ये पैसा मिलता है। सबसे पहले समझ लेते हैं कि जो बिहार सरकार ये udyami yojana चलाती है, ये योजना क्या होता है। देखिए, बिहार सरकार का ये योजना है तो बिहार के लोग ही जो बेरोजगार युवा हैं और कम से कम वो इंटर पढ़े हुए हैं, या जो युवा उसके अलावा जो महिला है वो भी इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। इसके तहत आपको लाभ क्या दिए जाते हैं पहले समझते हैं, फिर बहुत सारी डिटेल इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो जानना आपके लिए ज़रूरी है। अगर आप 2022-23 में bihar udyami yojana का लाभ लेना चाहते हैं तो यकीन मानिए ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा, क्योंकि काफ़ी रिसर्च करने के बाद इस वीडियो को हम बना रहे हैं और जो भी जानकारी देंगे 100% रियल जानकारी आपको मिलने वाले हैं। यहाँ पे लाभ के बारे में हम बात करें तो udyami yojana में बिहार सरकार 10 लाख रुपए मैक्सिमम देती है। ये मैक्सिमम रुपया होता है। अगर मान लीजिए आपका प्रोजेक्ट अगर 5 लाख का ही उद्योग लगाने का है, 5 लाख तक का ही आपकी क्षमता है उद्योग करने का, तो उस केस में आपको 2.5 लाख रुपया, 5 लाख मिलेगा, तो उसमें 2.5 लाख रुपया आपको सरकार माफ़ करेगी और 2.5 लाख रुपए ही आपको चुकाने पड़ेंगे। इसमें भी ये पैसा कैसे चुकाना होता है, कितना ब्याज लगता है, ये सारी जानकारी हम समझेंगे। पहले समझ लेते हैं कि ये जो udyami yojana ये है क्या, जो कि अभी हमने आपको बताया, और साथ ही समझते हैं कि इस udyami yojana में आवेदन कौन कर सकते हैं। तो देखिए, udyami yojana में हर कैटेगरी के लोग आवेदन कर सकते हैं, चाहे वो सामान्य वर्ग से आते हैं, अति पिछड़ा से आते हैं, पिछड़ा वर्ग से आते हैं, या जो महिला है, वो सभी लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यानी ऑल कैटेगरी के जो कैंडिडेट है आवेदन कर सकते हैं, जिनकी न्यूनतम उम्र 18 वर्ष है और अधिकतम जो है यहाँ पे 50 वर्ष यहाँ पे रखा गया है। अगर इस बीच अगर आपका एज आता है तो बिल्कुल आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, आप एलिजिबल है। समझते हैं कि इसके तहत लाभ क्या मिलता है। तो लाभ हमने आपको बताया कि आपकी जो प्रोजेक्ट होगी उसके अकॉर्डिंग इसमें पैसा मिलता है। अभी फ़िलहाल आपका आवेदन प्रक्रिया होता है, आवेदन जब आपका सारा डॉक्यूमेंटेशन जब किया जाता है, अगर आपका सारा चीज़ सही पाया जाता है तब आपको इसका लाभ मिलता है। उस समय आपको जो है आपको प्रोजेक्ट दिखाना पड़ेगा, प्रोजेक्ट आपका किस प्रकार है उस प्रकार आपको ये पैसा आपको मिलेगा। तो यहाँ पे लाभ मैक्सिमम 10 लाख रुपए है, तो 10 लाख में जो आपका पैसा होती है ये आधा जो है माफ़ होता है, आधा रुपया ही आपको चुकाना पड़ता है, यानी 50% पैसा ही आपको सरकार को चुकानी पड़ती है। इसमें भी टर्म एंड कंडीशन है। अगर आप किसी महिला के नाम से इस योजना का बेनिफिट उठाते हैं तो उसमें ये जो पचास परसेंट पैसा होगा, अगर मान लीजिए आपने चार लाख लिया तो दो लाख ही चुकाना है तो वो ब्याज आपका बिल्कुल नहीं लगेगा। ये पैसा जो आपको चुकाना पड़ेगा चौरासी किस्त यानी सात सालों में सरकार को आपको चुकाने पड़ेंगे। और अगर आप अदर कैटेगरी के पुरुष पुरुष है तो आपको जो ब्याज लगेगा वो एक परसेंट सालाना ब्याज होगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। समझेंगे इसमें कि जो कैंडिडेट अगर bihar udyami yojana के लिए आवेदन करेंगे तो क्या इसके लिए डॉक्यूमेंट है जो कि आपको अपलोड करनी ही चाहिए और किस वे में डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे तो इसका जो पैसा है आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा और जिसकी पूरी जानकारी हम आगे बताएंगे, क्योंकि हमने पूरी डॉक्यूमेंट का आपके लिए बगल में देखेंगे लिस्ट हमने तैयार किया है जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा। इसके लिए पात्रता क्या होगी, तो पात्रता हमने बताया कि न्यूनतम उम्र अगर आपकी अठारह वर्ष है तो आवेदन करेंगे, मैक्सिमम आपका जो पचास वर्ष है आवेदन करेंगे। उसके बाद जानेंगे कि इसमें किस किस प्रकार के आप उद्योग लगाने के लिए सरकार से जो लोन है उठा सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन उद्यमी योजना चलाए जाते हैं, जिसके तहत किस प्रकार की आपकी जो उद्योग लगाने के लिए सरकार पैसा देगी उसकी भी जानकारी हम समझेंगे।
अभी हम आ चुके हैं बिहार सरकार के जो ऑफिशियल Website है, जहां पर परियोजना की सूची जारी की गई है, जो कि प्रोजेक्ट लिस्ट देख सकते हैं। इस प्रकार की अगर आप प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं तो बिहार सरकार आपको लोन देगी उद्यमी योजना के तहत। जैसे यहाँ पे देखिए विभिन्न सारे नाम आपको दिए गए हैं, जैसे अगरबत्ती उत्पाद का अगर काम करेंगे, अगरबत्ती का मैन्युफैक्चरिंग, तो इसके लिए भी आप ले सकते हैं, अन्य है। उसके अलावा एल्युमिनियम फर्नीचर का अगर काम करेंगे तो फिर भी आप ले सकते हैं। आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग का काम करेंगे उसके लिए भी लोन ले सकते हैं। आईटी बिजनेस सेंटर अगर खोलना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अचार मुरब्बा का उत्पाद करना चाहते हैं तो मिलेगा। सत्तू बेसन का उत्पाद अगर करना चाहते हैं तो उसके लिए भी मिलेगा। आभूषण निर्माण का वर्कशॉप करेंगे तो उसके लिए भी आपको मिलेगा। साथ ही एयर कंडीशनर यानी जो एसी का रिपेयर का अगर काम करेंगे उसके लिए भी मिलेगा। एलईडी बल्ब अगर आप बनाना चाहते हो तो इसके लिए भी सरकार लोन देगी। तो इस प्रकार काफ़ी सारे नाम है जो कि आपको आकर देखना होगा। इस लिस्ट को चेक करना बेहद आसान है। गूगल ओपन करिए, सर्च करिए online update S T M dot in, इस Website पे आएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन सर्च का मिलेगा, सिर्फ इसमें उद्यमी लिखकर आपको सर्च करनी है। सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको एक आर्टिकल मिलेगा जिसमें सारी जानकारी उद्यमी योजना से रिलेटेड बताई गई, तो सारी जानकारी खुद से भी समझेंगे। और नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो डायरेक्ट हमने आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया है, इंपॉर्टेंट लिंक में आएंगे तो यहाँ पे प्रोजेक्ट का लिस्ट आपको मिल जाता है, जिस पर क्लिक करके आप यहाँ से देख सकते हैं। आइए और भी डिटेल आगे हम बात करते हैं।
और साथ ही समझेंगे कि प्रोजेक्ट कैसे बनानी है। और उसके बाद ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी सारे लोगों के मन में डाउट है कि क्या इसके लिए हमको जीएसटी रजिस्ट्रेशन करना होगा और करना होगा तो किस वे में हम जीएसटी रजिस्ट्रेशन करेंगे ताकि मेरा जो अकाउंट है, क्योंकि आपको पता होगा इसके लिए करेंट अकाउंट मांगा जाता है, तो काफ़ी सारे लोगों का करेंट अकाउंट ओपन कराने में ही काफ़ी सारी समस्या होती है, क्योंकि बिना जीएसटी के आजकल किसी भी बैंक में अगर आप जाते हैं अकाउंट खुलवाने करेंट अकाउंट, वो भी अपने जो आपकी उद्योग है, जो भी आपकी दुकान है, जिस प्रकार के आप उद्योग लगाना चाहते हैं उनके नाम से, तो वो नहीं खोलेगा। तो उस केस में विदाउट जीएसटी के भी आप कैसे अपने आ, करेंट अकाउंट अपने जो है उद्योग के नाम से खुलवाएंगे, जिसकी भी हम सारी जानकारी समझेंगे। अब आइए समझते हैं सबसे पहले कि इसके लिए क्या-क्या महत्वपूर्ण दस्तावेज है जो कि आपको लगने वाले हैं। सबसे पहला चीज़, ये जो उद्योग है बिहार के लोगों के लिए है, तो आपका जो निवास प्रमाण पत्र है ये बिहार सरकार वाला ही होनी चाहिए। उसके बाद न्यूनतम योग्यता जो कैंडिडेट इसके लिए आवेदन करेंगे तो इंटर पास है, तो मैट्रिक आपका जो अंक प्रमाण पत्र है जिस पे आपका जन्म तिथि अंकित होती है वो वाले प्रमाण पत्र आपको लगाने पड़ेगी। उसके बाद आपका इंटर का प्रमाण पत्र आपको प्रस्तुत करना पड़ेगा और जाति प्रमाण पत्र लगाना पड़ेगा। ध्यान रखेंगे क्लियर लिखा हुआ है कि महिला अगर इस योजना का लाभ ले रहे हैं तो ये जाति प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम से बना होना चाहिए, यानी आवेदनकर्ता उन महिला ही रहेगी, लेकिन उनमें जो होगा पति का नाम नहीं लिखाकर उनके पिता का नाम से ये इशू होगा, जो कि जाति प्रमाण पत्र आपका होगा। अगर ये मिस्टेक अगर आप करते हैं, कोई महिला है आवेदन करते हैं, तो 100% फॉर्म को रिजेक्ट आपका किया जाएगा। यहाँ पर संगठन का जो प्रमाण पत्र है वो देना होगा। इसका मतलब है कि जो संगठन यानी जो उद्योग आप लगाना चाहते हैं उसका आपको प्रमाण पत्र आपको देने पड़ेंगे। उसके अलावा यहाँ पे मेन जो आता है करेंट अकाउंट आपका लगेगा। हम आगे समझेंगे कि, कि करेंट अकाउंट आपके अपने नाम से लगाना है या आपके सं, जो उद्योग आप लगाएंगे, जो भी संस्था आपकी होगी उसके नाम से लगाना है, ये हम आगे डिस्कस करेंगे। आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए। बैंक आपका स्टेटमेंट लगाना है, बहुत इंपॉर्टेंट। यहाँ पे दो चीज़ है, आपका जो करेंट अकाउंट और ये जो बैंक का स्टेटमेंट है। मैक्सिमम लोग यहाँ पे दो चीज़ों में मिस्टेक करते हैं। इससे पहले भी हमने देखा है काफ़ी सारे लोग इस दोनों में ही गलती किए थे, जिस कारण से 80% फॉर्म को रिजेक्ट किया गया है। यहाँ पे स्टेटमेंट जो आपको देनी है, अब समझिए कि जो अकाउंट आपको ओपन कराना है, कोई लोग अगर पुराने करेंट अकाउंट ओपन कराए हैं अगर वो लगा देंगे तो 100% उनका फॉर्म जो है रिजेक्ट होगा, क्योंकि udyami yojana के लिए सरकार निर्धारित करती है कि आपको जो अकाउंट है किस मंथ के किस डेट का खुला होना चाहिए, उसके बाद वाला अगर आप अकाउंट लगाते हैं तो वहाँ पे आपका रिजेक्ट होगा। इसका अभी डेट नहीं दिया है बिहार सरकार ने कि किस डेट तक का जो आपका अकाउंट है आपको ओपन करवानी है, और उससे पुराने वाला अकाउंट आपका नहीं चलेगा। इसका डेट जैसे ही आएगा, हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में अपना official website online update S T M dot in का लिंक दिया है, जिसपे बहुत सारी जानकारी हमने बताया है और सभी जानकारी को आप रीड आउट करिए और उसमें हम आपको जो डेट है वो आपको अनाउंस कर देंगे, या उसकी जानकारी हम अपने टेलीग्राम पे भी अपडेट करेंगे जैसे ही सरकार इसके लिए डेट निर्धारित करती है।
फिलहाल इसका ऑनलाइन आवेदन का अंतिम तिथि भी निर्धारित नहीं हुई है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। एक दिसंबर से आवेदन स्टार्ट होगा। यहाँ पे आपका जो कैंसिल चेक होगा वो आपको देने पड़ेंगे, जो कि आपका ये अकाउंट आप ओपन कराएंगे इसका होगा करेंट अकाउंट का जो आपका होगा ये कैंसिल चेक उसी का होगा। आपका फोटो होगा, आधार कार्ड और पैन कार्ड ये आपका होगा। तो ये महत्वपूर्ण दस्तावेज है जो कि हंड्रेड परसेंट आपको ये दस्तावेज आपको अपलोड करने की आवश्यकता पड़ेगी। अब मेन यहाँ पे सारा दस्तावेज तो यही है, आप बनवा सकते हैं। मेन दो चीज़ यहाँ पे समझना जरूरी है कि संगठन का जो प्रमाण पत्र है वो कैसे आप बना सकते हैं। दूसरी बात, ये जो करेंट अकाउंट है जिसको आप कैसे ओपन करवा सकते हैं, क्योंकि आपके पास किसी भी प्रकार के कोई दस्तावेज है नहीं तो कैसे इसको ओपन करवा सकते हैं। तो ये दो चीज़ के बारे में हम आगे समझेंगे। उससे पहले यहाँ पे समझिए कि ये जो लोन होगा, यानी जो अभी आपको लोन मिलेगा, ये लोन कब तक चुकानी है तो वो समझ लीजिए। लोन आपको जो चुकानी है ये सात साल का मोहलत आपको मिलेगा, सात वर्ष में आपको लोन देनी है, जो कि चौरासी किस्त बनेगी। अगर मान लीजिए आपने दो लाख का ही लोन आपका अप्रूवल हुआ तो दो लाख का ही आपका चौरासी किस्त बनेगा। करीब जो भी इसका अमाउंट बनेगा, ईएमआई बनेगा, ईएमआई के बेस पे प्रत्येक महीने आपको ये पैसा आपको जमा करनी पड़ेगी। ब्याज दर के बारे में हम बता दें, एक परसेंट इसमें ब्याज दर लगेगा। कोई फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए किसी भी प्रकार की कोई ब्याज दर नहीं है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी सारे हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उस Website पर जाकर भी बहुत सारी जानकारी को आप रीड आउट करेंगे, बहुत सारी जानकारी आप वहां से भी प्राप्त करेंगे। जो भी डॉक्यूमेंट हमने बताया इसका पूरा लिस्ट हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है वहाँ पर उपलब्ध करा दी गई है। लोन का पैसा है कब आपको मिलता है तो ये समझिए। इतना प्रोसेस करने के बाद पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना होता है। आवेदन करने के बाद जितने भी लोग यहाँ पे आवेदन करेंगे सबका यहाँ पे यही मेन जो देखा जाएगा, क्योंकि इसमें पैसा आपको मिलता है किसी भी प्रकार के एग्जाम या किसी भी प्रकार की लॉटरी नहीं होती है, क्योंकि सिलेक्शन के लिए काफ़ी सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन होता है कि ये जो पैसा है सरकार कैसे देती है। यहाँ पे तो लोगों की संख्या लाखों में होती है, लाखों कैंडिडेट आवेदन करते हैं, लेकिन सरकार का ये लिमिट होता है। इससे पहले इसका जो अमाउंट था करीब, इससे पहले चार करोड़, चार सौ करोड़ इसके लिए पैसा जो था सरकार ने जारी किया था, लेकिन इस बार कितना फंड जारी करेगी जिसकी जानकारी अभी तक नहीं दी है, तो जैसे ही आएगा जिसकी भी जानकारी हम देंगे। तो यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा, जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है, इस सभी डॉक्यूमेंट अगर आप सही वे में डालते हैं और जो डॉक्यूमेंट हमने बताया आपको, जैसे ये करेंट अकाउंट और संगठन यानी आपका जो भी उद्योग होगा उसका अगर प्रमाण पत्र आप लगाते हैं तो उस केस में आपका यहाँ पे अप्रूवल होने की संभावना है। यहाँ पे देखेंगे बैंक का स्टेटमेंट भी आपसे मांगा जाएगा। यहाँ पे गलती क्या नहीं करना है, जब भी आप स्टेटमेंट लगाए तो जिस डेट का अगर आपने बैंक को ओपन करवाया है, करेंट अकाउंट ओपन करवाया है, वो डेट आपका तो मेंशन होनी ही चाहिए उस स्टेटमेंट स्टेटमेंट पे, और साथ ही वो पूरा डेट भी होनी चाहिए कि कब से कब तक आप स्टेटमेंट लगा रहे हैं। तो ये सभी चीज़ों को आप खास ध्यान रखिएगा। तो इतने सभी दस्तावेज को आपको लगानी पड़ेगी। यहाँ पे फॉर्म का निबंधन आप कैसे करवा सकते हैं, क्योंकि आपको करेंट अकाउंट ओपन करवाना हो अपने उद्योग के नाम से, तो यहाँ पे जीएसटी अभी नहीं लेना है, क्योंकि अभी मान लीजिए अगर जीएसटी आप ले लेते हैं तो फ्यूचर में आप अपने नाम से कभी जीएसटी नहीं ले सकते हैं, और जीएसटी का आपको जो सलीना है वो भी आपको पे करना होगा। अगर ऐसे में काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि, कि इसका क्या सबूत है कि हम आवेदन करेंगे तो मेरा हंड्रेड परसेंट ये पैसा मिल ही जाएगा, अगर मेरा सारा डॉक्यूमेंट भी सही होता है तो, तो भाई मेरे इसका कोई गारंटी नहीं होता है कि आपका हंड्रेड परसेंट इसमें पैसा मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आपका खुद का लाइफ का कोई गारंटी नहीं है कि आप आज है कल रहेंगे या नहीं रहेंगे, तो इस चीज़ों का क्या गारंटी। सरकार का जो उद्योग है, सरकार जो ये बेनिफिट दे रही है वो किस प्रकार देगी वो, तो यहाँ तक आपने सारी डिटेल को समझा। अब यहाँ पे समझते हैं कि जो भी अगर लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे तो किस प्रकार का रजिस्ट्रेशन करेंगे। समझ लीजिए अगर कोई आप उद्योग लगाना चाह रहे हैं तो वो ऐसे ही लोगों को मिलेगा जिनके पास पहले से कोई उद्योग है और चाह रहे होंगे कि उस उद्योग पे हम इसके लिए आवेदन कर दें, तो वो संभव नहीं होगा। इसमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा। अगर आप जो भी उद्योग लगा रहे हो वो अगर आप सिंगल है, उसमें कोई आपके अलावा नहीं है, तो आप प्रोप्राइटरशिप में उसको रजिस्ट्रेशन करेंगे। अगर आपका बिजनेस, अगर मान लीजिए एक से अधिक लोग आपके साथ मिलकर काम करेंगे और एक से अधिक लोग आपको पार्टनरशिप में उस चीज़ों को पार्टिसिपेट करेंगे उसमें, तो आप उस केस में यहाँ पे पार्टनरशिप रजिस्ट्रेशन को आप फॉर्म जो है जब ऑनलाइन भरेंगे तो उस समय आपसे पूछा जाएगा कि आप किस प्रकार का उद्योग लगा रहे हैं, तो उस समय ये चीज़ों को आपको डालना होगा और उसके अकॉर्डिंग आपको सर्टिफिकेट बनाना होगा, वो भी हम आगे बताएंगे कैसे बनाएंगे। तीसरा है एलएमपी, यानी लार्ज अगर आपका कंपनी होगा तो इस केस में ये सर्टिफिकेट आपको लगानी होगी, और प्राइवेट लिमिटेड अगर आपकी कंपनी होगी तो उस केस में आप प्राइवेट लिमिटेड भी लगाना होगा। अब जहाँ भी आप उद्योग लगाएंगे तो उस केस में आपका जो भी किरायानामा होता है या जो भी एक एग्रीमेंट बनता हो, वो एग्रीमेंट आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि एग्रीमेंट के बेस पे भी आप चाहे तो करेंट अकाउंट जो है ओपन करा सकते हैं। दूसरा, अगर मान लीजिए यहाँ पे सभी चीज़ ठीक है, अगर आप खुद से ही ये बिजनेस को खड़ा करना चाहते हैं, अकेले ही उद्योग लगाना चाहते हैं, तो उस केस में प्रोप्राइटरशिप पे रजिस्ट्रेशन करेंगे। और इसके लिए आपको जो निबंधन यहाँ पे संगठन का जो प्रमाण पत्र मांगा जा रहा है, उसके लिए आप जो उद्योग आधार है जिस पे आप खुद से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल निःशुल्क रजिस्ट्रेशन होता है। इस पे हमने बिल्कुल वीडियो बनाए हुए हैं, वो वीडियो ये वीडियो खत्म होगा वहाँ भी मिलेगा, या डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है कि उद्योग आधार पे आप अपने जो बिजनेस है उसको कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे उस सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे, वो सारी जानकारी हमने उस वीडियो में बताया, तो जाकर आप देख लीजिएगा। तो हमने लगभग इसमें जितने भी डाउट थे आपके सारे डाउट को क्लियर किया udyami yojana के बारे में। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट कंफ्यूजन बच गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि अगला जो वीडियो होगा आपके जो कमेंट होंगे उस कमेंट को हम देखेंगे और जो लोग मैक्सिमम कमेंट जिस टॉपिक पे करेंगे उस टॉपिक के रिगार्डिंग मेरा नेक्स्ट वीडियो आपको आएगा। और जब भी, भी इसका आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट होगा हम आपको डिटेल वीडियो लाएंगे कि कैसे इसके लिए अप्लाई करेंगे, ये सारी प्रोसेस आपको लाइव दिखाएंगे और जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है वो सारी सही तरीके से हम आपको बताएंगे कि कैसे अपलोड करेंगे। तो आप उस वीडियो का भी इंतजार कर सकते हैं। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा जो भी कोई नया वीडियो आए और जो भी अपडेट हो आपको सभी जानकारी सही तरीके से आपको मिल पाए। फिर भी कोई डाउट कंफ्यूजन है कमेंट करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को अपने दोस्तों तक भी पहुंचाइए ताकि ये जानकारी और भी लोगों तक पहुंच पाए। धन्यवाद।